हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। तो दोस्तों आप लोगों को पता है Monohybrid cross और Dihybrid Cross जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग लगता है, ठीक है। और बेसिकली आप लोगों को बताऊं बहुत सिंपल ही आप लोगों का है, बस समझने का आप लोगों को प्रयास करना है। और इससे आप लोगों को बताऊं तीन बार क्वेश्चन आ चुके हैं ना, तीन शिफ्ट में इससे क्वेश्चन आ चुके हैं। तो आइए इसको हम लोग बहुत अच्छे से और समझ लेते हैं Monohybrid cross और Dihybrid Cross है क्या, कैसे आप लोग एग्जाम में इन क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो देखो monohybrid cross, Dihybrid Cross ये तो बहुत बात की बात है। तो ये स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ बेसिक टर्म्स बताना चाहूंगा जिसका समझना आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है। उसके बाद में आप लोग करेंगे Monohybrid cross और Dihybrid Cross क्या है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यार हेरिडिटी यानी आनुवांशिकता क्या होती है। आप लोगों को मैं बता दूं, आप लोगों को पता है आप में भी कुछ कैरेक्टर्स होंगे जो आप लोगों के पिताजी से आए होंगे या कुछ माताजी से आए होंगे। जैसे बोला जाता है ना यार कि तेरे है ना फेस कट तो बिल्कुल मम्मी के जैसे लगता है या पापा के जैसे लगता है या दादाजी के जैसे लगता है। कोई चीज़ आपकी हो सकती है जैसे नाना जी की जैसे मैच खाती हो। तो इसका मतलब एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में कोई ना कोई तो चीज है जो आ रही है, उसी की वजह से तो दोस्तों ये ट्रेट्स, ये जो लक्षण है, ये कैरेक्टर है वो आ रहे हैं। तो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में लक्षणों का यानी कैरेक्टर्स का ट्रांसफर होना ही क्या कहलाता है, हेरिडिटी कहलाता है। समझ में आ गई बात को? ठीक है। जैसे अगर हम लोग बात करें ये जो ट्रेट्स होते हैं, ये जो लक्षण होते हैं, कैरेक्टर होते हैं, ये दो प्रकार के होते हैं। एक तो होता है दोस्तों इनहेरिटेड ट्रेट। इनहेरिटेड ट्रेट कौन किसको बोलोगे आप लोगों, आप लोग जो आप लोगों को जन्म से मिले हैं। जैसे मान लीजिए आप लोगों की आंखों का रंग भूरा है, तो ऐसा थोड़ी आप लोगों ने दिन रात मेहनत करके अपनी आंखों का रंग भूरा करा है, है ना, वो आप लोगों को जन्म से मिला है, तो इसको आप लोग बोलेंगे इनहेरिटेड ट्रेट। दूसरा प्रकार होता है एक्वायर्ड ट्रेट। एक्वायर्ड का मतलब आपने एक्वायर किया है। जैसे मान लीजिए आप लोगों को गिटार बजाना आता है, तो यार आपने अपनी मेहनत से वो सीखा है, ऐसा थोड़ी कि आप लोगों के पैदा होते ही आप लोगों को वो लक्षण जन्म से मिला था, ऐसा नहीं है। जैसे मान लीजिए आप लोगों को क्रिकेट बहुत अच्छा, बैटिंग बहुत अच्छी करते हो आप लोग क्रिकेट में, तो ये एक्वायर्ड ट्रेट से आपने मेहनत करके प्रैक्टिस करके आपने वो लक्षण अपने अंदर लेकर आए हो। तो इनहेरिटेड ट्रेट आप लोग किसको बोलोगे, जो आप लोगों को जन्म से मिला है, या मैं आप लोगों को बोलूं जो आप लोगों को माता पिता से मिले हैं, पेरेंट्स से मिले हैं। एक्वायर्ड ट्रेट्स किसको बोलते हैं, जो आपने अपनी मेहनत से अपने जीवन काल में जो हासिल किया है उन लक्षणों को, उन कैरेक्टर्स को आप लोग बोलेंगे एक्वायर्ड ट्रेट। जैसे इसके एग्जांपल में बता दूं दोस्तों, आप लोगों के मान लीजिए त्वचा का रंग थोड़ा सा डार्क है या थोड़ा सा लाइट है, तो ये आप लोगों को पेरेंट्स से मिला है ना, ये आपको जन्म से मिला है, है ना। मान लीजिए आप लोगों की हाइट काफी अच्छी है, तो कोई कोई की होती है हाइट, वो कितनी भी मेहनत कर ले हाइट ज्यादा नहीं बढ़ती, तो वो, वो जो चीज है वो उनको अपने पेरेंट्स से मिला है। जबकि मान लीजिए आप लोग गिटार सीख रहे हो या आप लोगों ने अपनी मसल्स डेवलप कर ली बिल्कुल बॉडी है ना, रोज जिम में जाके, तो ये एक्वायर्ड ट्रेट है, आपने अपने जीवन में क्या करा है, हासिल करा है। समझ में आ गया? Thank you so much दोस्तों, जितने भी दोस्त टीचर्स डे की विशेष कर रहे हैं आप सभी का दिल से बहुत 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 धन्यवाद। ठीक है, चले आगे आ जाओ।
अब बात करते हैं कि यार एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में कुछ कैरेक्टर्स आ रहे हैं, कुछ लक्षण आ रहे हैं, इसको आप लोग बोल रहे हैं हेरिडिटी। लेकिन उसकी मैकेनिज्म क्या है, किस प्रोसेस से आ रहे हैं, उस प्रोसेस को आप लोग क्या बोलेंगे, उस प्रोसेस की यार इसके पीछे science क्या लग रही है, उस प्रोसेस को क्या बोलेंगे हम लोग, इनहेरिटेंस बोलेंगे, वंशानुक्रम बोलेंगे। जैसे मैं आप लोगों को बात बताऊं आ, कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में कोई चीज आ रही है तो कैसे आ रही है। जैसे मैं आप लोगों को बोलूं कि आ, माता है उनके स्किन का रंग मान लीजिए थोड़ा सा लाइट है, है ना, पिता है उनके स्किन का रंग मान लीजिए डार्क है, तो जो बच्चा होगा उसकी स्किन का रंग क्या होगा। या मान लीजिए माता जी की जो आईज है उनका रंग ब्राउन है, पिताजी की आई का रंग जो है ब्लैक है, तो जो बच्चा होगा उनकी आई का रंग क्या होगा, ब्राउन होगा या ब्लैक होगा। तो किस लॉजिक पे ये ट्रांसफर हो रहा है? हम लोगों को लगता था यार पहले कि बिल्कुल रैंडमली होता है, कोई फिक्स लॉजिक नहीं है, हो सकता है नीली भी हो जाए, हो सकता है भूरी भी हो जाए, हो सकता है काली भी हो जाए। लेकिन दोस्तों इसके बाद में मेंडल साहब ने कुछ एक्सपेरिमेंट करे और इन्होंने ये बताया कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ये जो कैरेक्टर्स ट्रांसफर हो रहे हैं इनके पीछे भी लॉजिक होते हैं। मैं बता देता हूं कि अगर पिताजी का रंग, पिताजी की आंखों का रंग ये है, माताजी की आंखों का रंग है, तो कितने परसेंट चांस है कि इस बच्चे की आंखों का रंग ये होगा या ये होगा। तो मेंडल साहब ने एक्सपेरिमेंट करके बताया कि नहीं यार, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जो कैरेक्टर्स जाते हैं उनके पीछे कुछ लॉजिक होता है और इसके लिए इन्होंने बहुत स्टडी करी है। तो आइए हम लोग समझते हैं, फादर ऑफ इनहेरिटेंस के बारे में जानते हैं, जो कि मेंडल साहब को ही बोला जाता है, क्योंकि इन्होंने बहुत स्टडी करी है ये देखने में कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में कैरेक्टर्स, ट्रेट्स, लक्षण कैसे ट्रांसफर होते हैं, और इसीलिए हम लोग इनको फादर ऑफ इनहेरिटेंस भी बोलते हैं, वंशानुगति के जनक भी इन्हें हम लोग बोलते हैं। तो इन्होंने क्या ह्यूमंस पे स्टडी करी क्या कि माता पिता से बच्चों में कौन से कैरेक्टर जा रहे हैं? नहीं, इन्होंने जो अपनी स्टडी करी वो पी प्लांट पे करी, मटर के पौधे पे करी, कि एक मटर के पौधे के जब आ, उसका जब ऑफ स्प्रिंग होंगे, जो नए मटर के पौधे जब बनेंगे, तो उसमें कौन सी चीज ऐसी है जो पहले वाले मटर के पौधे से आई है, कौन सी ऐसी चीज है जो नहीं आई। तो आप लोगों के मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर इन्होंने मटर के पौधे को ही क्यों चुना, ये बताइए। और सर जैसे मान लीजिए एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जो कैरेक्टर्स आ रहे हैं वो किस वजह से आ रहे हैं, इसके बारे में भी कुछ बताया क्या? बिल्कुल। तो यार इन्होंने बताया कि जैसे मान लीजिए ये फादर है, मान लीजिए ये फादर है, ये मदर है, इनका कोई बेबी है, इनका कोई चाइल्ड है, इनका कोई बच्चा है, तो अगर इनमें लक्षण आ रहे हैं फादर से मदर से, तो जरूर फादर और मदर से कोई ना कोई तो चीज होगी जो इस बच्चे में आई होगी, जो इस चाइल्ड में आई होगी। उसी चीज को क्या बोलते हैं? जीन बोलते हैं। उसी चीज को क्या बोलते हैं? जीन बोलते हैं। तो जीन आप लोग ऐसे पदार्थ मान सकते हो जो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में आते हैं और वो ही कैरेक्टर्स के लिए यानी लक्षणों के लिए क्या होते हैं, रेस्पॉन्सिबल होते हैं।
समझ में आ गई इतनी सी बात? ये बेसिक आप लोगों को समझ में आ गया। चलिए, तो आप लोगों के मन में क्वेश्चन वो आ गया कि सर मटर के पौधे पे क्यों चयन किया इन्होंने। ह्यूमंस पे स्टडी कर लेते हैं कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में क्या होता है, बल्कि ह्यूमंस पे तो काफी आसान होता क्योंकि ह्यूमंस के बारे में तो हम सब जानते हैं, आंखों का रंग का, अ, अ, बालों का रंग। मटर के पौधे को ही क्यों इन्होंने सेलेक्ट किया? जैसे आप लोग मुझे बताइए, अगर एवरेज बात करूं ह्यूमंस की कितनी होती है, सॉरी एवरेज लाइफ की बात करें 70 साल, किसी की 80, किसी की 75, किसी की 90 तक भी जी जाते हैं। मैं बात कर रहा हूं 70 साल क्या है एक एवरेज लाइफ है मान लीजिए। तो मैं स्टडी करने जा रहा हूं कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में किस प्रकार कैरेक्टर्स ट्रांसफर हो रहे हैं, कि अगर पिताजी की आंखों का रंग काला है, माताजी की आंखों का रंग भूरा है, तो बच्चे की आंखों का रंग क्या होगा। एक तो ये चीज देखनी है। मान लीजिए पिताजी के बाल करली है, माताजी के बाल स्ट्रेट है, तो जो बच्चा होगा उसके बाल कैसे होंगे। तो यार मेरे को कम से कम 4-5 जनरेशन पे तो स्टडी करनी पड़ेगी ना, एक से दूसरे में, दूसरे से तीसरे में, तीसरे में चौथे में। अब यार मेरी पता पड़े मैं दूसरी जनरेशन को ही देख पाऊं, जरा जरा तीसरी को ही देख पाऊं, उसके आगे मैं देख नहीं पा रहा, मेरी खुद की मौत हो गई जब तक। तो मैं स्टडी करने के लिए कुछ ऐसी चीज सेलेक्ट करनी पड़ेगी ना जिनका लाइफ स्पैन बहुत छोटा हो, जिनके बच्चे जल्दी जल्दी हो। मतलब मान लो कोई किसी का जीवन 5 साल का ही है, तो आप 5 साल 5 साल 5 साल कितने सारे जनरेशन को देख लोगे और आप लोग देख भी पाओगे एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में कैरेक्टर्स कैसे ट्रांसफर हो रहे हैं। समझ में आ गई क्या बात को? तो जो मटर के पौधे थे इनको चयन करने के पीछे कई रीजन थे। इनको उगाना आसान था, आराम से कहीं पर भी उगा लो, देख लो कि यार इन मटर के पौधों में क्या कैरेक्टर्स आने वाले हैं, ठीक है। इनका दोस्तों लाइफ साइकिल छोटा है, तो ऑब्वियसली बात है ज्यादा नंबर ऑफ जनरेशन पे आप लोग अपनी स्टडी अध्ययन कर सकते हो। ये वाला पॉइंट किसी बहुत मुश्किल होता है समझना। It had 7 pairs of contrasting characters. जो कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स थे, जो विषम लक्षण थे, वो 7 थे। अब आप लोग बोलोगे सर ये चीज समझ में नहीं आई मुझे, ये कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स किसे बोलते हैं। चलिए मैं आप लोगों को समझाता हूं। आप मुझे एक चीज बताइए, जैसे मान लीजिए अगर ह्यूमंस की बात करें, ये फादर है और ये मान लीजिए मदर है, इनसे जो बेबी होगा, जो संतान होगा, आप लोग ये देखना चाह रहे हो इसमें कौन-कौन से कैरेक्टर्स आए। तो दोस्तों कैरेक्टर्स की स्टडी तो तब करोगे ना जब इनके पास कैरेक्टर्स होंगे। तो आप लोग बोलोगे देखो सर कैरेक्टर्स है ना, मैं आंखों के रंग पे स्टडी कर सकता हूं कि इनकी आंखों का रंग भूरा है, इनकी इनका नीला है, तो इस पे क्या होगा। मतलब और आ, आ, सर और है ना मैं बालों पे देख सकता हूं, इनके बाल कर लिए, इनके स्ट्रेट है तो क्या होगा। मतलब और आ, सर और तो मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो जब आपके पास में कैरेक्टर से नहीं होगे तो स्टडी किस पे करोगे? जो मटर के पौधे हैं ना, उनमें 7 कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स होते हैं, यानी कुछ कुछ मटर के पौधे ऐसे होते हैं जिनकी लंबाई ज्यादा होती है, कुछ मटर के पौधे ऐसे होते हैं जिनकी लंबाई कम होती है। तो जब अब, अब उनसे जो एक नया मटर का पौधा बनेगा तो देखने लायक होगा ना वो, कि उसकी लंबाई ज्यादा होगी कम होगी।
कुछ कुछ मटर के पौधे ऐसे होते हैं जिनके फूलों का रंग बैंगनी होता है, कुछ मटर के पौधे ऐसे होते हैं जिनके फूलों का रंग सफेद होता है। तो काफी इंटरेस्टिंग होगा ना ये देखना कि इन दोनों मटर के पौधे से जो नया मटर का पौधा बना है उसके फूलों का रंग क्या होगा, गुलाब, ये बैंगनी होगा या सफेद होगा। दोस्तों कुछ कुछ मटर के पौधे ऐसे होते हैं जिनके बीज का शेप होता है राउंड, गोल आकृति के होते हैं। कुछ कुछ मटर के पौधे ऐसे होते हैं जिनका बीज का शेप होता है रिंकल, झुर्रीदार। तो ये काफी इंटरेस्टिंग होगा ना ये देखने के लिए कि जो जब इन दो मटर के पौधों से नया मटर का पौधा बनेगा तो उसके बीजों का जो शेप होगा वो कैसा होगा, राउंड होगा, गोल होगा या रिंकल होगा। तो यार कितनी सारी चीजें अध्ययन करने के लिए। तो इन मटर के पौधों में सात कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स होते हैं, इसलिए हम लोगों, हम बहुत इंटरेस्टेड थे ये देखने के लिए कि जो नया मटर का पौधा बनेगा उसमें क्या होगा। सर ये सात कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स कौन कौन से हैं अभी मैं इसके बारे में बताता हूं, टेंशन ना लीजिए, ठीक है। जैसे यहीं पर देख लीजिए, कुछ कुछ मटर के पौधे ऐसे होते हैं जिनके फ्लावर यानी फूल की बात करें उनका कलर क्या होता है, व्हाइट होता है। कोई कोई का ऐसा होता है वॉयलेट यानी बैंगनी। दोस्तों कोई कोई मटर के पौधे है ना ऐसे होते हैं जिनमें जो पॉड होती है ना, जो छिलके होते हैं, छिलके बोल लो, मटर के छिलके बोल लो, छिलके, ठीक है, तो उनकी जो आकृति होती है बिल्कुल कैसी होती है, ऐसे फुल होती है, फुल। कुछ कुछ मटर के पौधे ऐसे होते हैं जिनमें छिलके ऐसे कंस्ट्रिक्टेड होते हैं, ऐसे कंस्ट्रिक्टेड है ना, जैसे मटर के दाने, जैसे एक मटर का दाना आ गया फिर उसको दबा दिया, फिर दूसरा मटर का दाना, फिर तीसरा, ऐसे ना। और कुछ ऐसे होते हैं जो बिल्कुल ऐसे वो होते हैं। कुछ कुछ मटर के पौधे ऐसे होते हैं जिनके छिलके जो होते हैं ना वो येलो कलर के होते हैं, कुछ कुछ ऐसे होते हैं ग्रीन कलर के। तो बहुत सारे आप लोगों को कैरेक्टर्स देखने को मिल रहा है ना। अरे बताइए, समझ में आ गई? ठीक है। अब दोस्तों ये जो मैंने आप लोगों को बताया ये ट्रेट होते हैं ना, ट्रेट जो लक्षण होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं। एक तो होता है डोमिनेंट। डोमिनेंट ट्रेट को आप लोग हिंदी में बोलोगे प्रभावी लक्षण, क्या बोलोगे? प्रभावी लक्षण। और रिसेसिव ट्रेट को आप लोग हिंदी में बोलोगे अप्रभावी लक्षण। सर इन दोनों में मुझे समझ में नहीं आया क्या होता है डोमिनेंट, क्या होता है रिसेसिव। जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि ये फादर है, ये मदर है। फॉर एग्जाम्पल फादर की, फादर की आंखों का जो रंग है ना वो क्या है, ब्लैक है, मान लीजिए काली कलर की आंख है, और इनकी मान लीजिए भूरे कलर की आंख है, भूरे रंग की आंख है। मैंने आप लोगों को बोला कि इन दोनों में से जो डोमिनेंट है ना, डोमिनेंट वो मान लो काला है और ये रिसेसिव है, ये अप्रभावी है, तो इनका जो बच्चा होगा उनकी आंखों का रंग क्या होगा? दो ऑप्शन हो सकते हैं, ब्लैक भी हो सकता है, भूरा भी हो सकता है। तो इन दोनों में से डोमिनेंट कौन है? डोमिनेंट है दोस्तों ब्लैक। तो इस बच्चे की आंखों का रंग क्या होगा? ब्लैक कलर होगा। मैंने आप लोगों को बोला मान लीजिए फादर है, इनके जो बाल है, बाल वो थोड़े से करली है, थोड़े है ना, क्या बोलते हैं करली को यार, करली को हिंदी में क्या बोलते हैं, करली को हिंदी में क्या बोलते हैं बताइए। और जो मदर है इनके बाल जो है ना वो बिल्कुल स्ट्रेट है, बिल्कुल सीधे हैं। अरे करली को क्या बोलते हैं हिंदी में समझाओ यार।
कर्ली को वो बोल सकते हैं घुंग घुंग घुंगना, क्या बोलते हैं यार, दिमाग में नहीं आ रहा यार। कर्ली को क्या बोलेंगे? घुंग घुंघराले, घुंघराले, बिल्कुल, थैंक यू सो मच, घुंघराले बाल है, घुंघराले, ठीक है, घुंघराले। अब मैंने मान लीजिए मैंने बोला कि ये डोमिनेंट है, ये प्रभावी है, और ये मान लो रिसेसिव है, अप्रभावी है, तो जो बच्चा होगा उसके बालों का शेप कैसा होगा, घुंघरालू या स्ट्रेट? तो इनमें से डोमिनेंट कौन है, ये है, तो ये बालों जो बच्चा होगा उसके बालों का जो शेप होगा वो क्या होगा, स्ट्रेट होगा। क्लियर है क्या? तो ये आपको मैंने डोमिनेंट और रिसेसिव के बारे में बताया। अब मैंने आप लोगों को बताया कि जो मटर के पौधे होते हैं उसमें सात कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स होते हैं, सात विषम लक्षण होते हैं। तो यार उन, जैसे मैं आपको बोलूं हाइट ऑफ स्टेम, तने की अगर हम लोग बात करें, तने की ऊंचाई की, तो मटर के पौधों के कुछ मटर के पौधे ऐसे होते हैं जिनके तने की ऊंचाई काफी ज्यादा होती है, यानी वो मटर के पौधे लंबे होते हैं, कुछ छोटे होते हैं, तो टॉल ड्वार्फ। तो इनमें से डोमिनेंट कौन है, टॉल है, और रिसेसिव कौन है, ड्वार्फ, बौनापन। यानी अगर कोई दो मटर के पौधे हैं, एक मान लीजिए जिसकी लंबाई ज्यादा है, एक मान लीजिए जिसकी लंबाई कम है, इसको आपने क्रॉस करवाया तो जो दो नए, जो मटर का पौधा नया बनेगा उसकी लंबाई ज्यादा होगी कम होगी, तो इन दोनों में से डोमिनेंट कौन है, डोमिनेंट कौन है, डोमिनेंट कौन है, टॉल। मैंने आप लोगों को एक दूसरा दे दिया कलर ऑफ फ्लावर। मान लीजिए कुछ आप लोगों के मटर के पौधे होते हैं जिनके फूलों का रंग क्या होता है, कलर मतलब बैंगनी रंग के हैं, और कुछ ऐसे हैं जो व्हाइट रंग के हैं, श्वेत रंग के हैं। अब इन दोनों में से डोमिनेंट कौन है, बैंगनी है। तो अगर कोई मटर का पौधा जिसके फूल बैंगनी रंग के हैं और कोई दूसरा मटर के पौधा जिसका फूल सफेद रंग के है, जब आपने इनको क्रॉस करवाया, इनसे जब नया मटर का पौधा बनेगा तो उसके फूलों का रंग कौन सा होगा, तो इन दोनों से डोमिनेंट कौन है, बैंगनी वाला। यानी जो नया आप लोगों का फ्लावर बनेगा, सॉरी नया जो आप लोगों का प्लांट बनेगा, पादप बनेगा, पौधा बनेगा, उसके फूलों का रंग क्या होगा, बैंगनी होगा। दोस्तों समझ में आया क्या, समझ में आया क्या? तो चलो अब समझ में आ गया, तो बिना टाइम वेस्ट करे हुए हम लोग सीधे चलते हैं आ, आप लोगों के Monohybrid cross और Dihybrid Cross. लेकिन इससे पहले आप लोगों को कुछ टर्म समझने होंगे। बहुत कंफ्यूजन होता है, सर ये एलील क्या होता है, जीनोटाइप क्या होता है, फीनोटाइप क्या होता है, पता नहीं, इतने दिक्कत पाल रखी है अपने जीवन में, इतना कंफ्यूजन। देखो कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल है। देखो मेरी बात आप लोग ध्यान से समझिएगा यार। मैंने क्या बोला, एक जनरेशन से अगर दूसरी जनरेशन में कुछ कैरेक्टर्स आ रहे हैं, कुछ लक्षण आ रहे हैं, तो इसका मतलब जरूर एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में कुछ पदार्थ आ रहे हैं ना, और उसी को आप लोग क्या बोल रहे हो, जीन बोल रहे हो। उसी को क्या बोल रहे हो, जीन। सर ये जीन मिलेगा कहां पर, प्लीज मुझे ये बताइए। जैसे मैं आप लोगों को बोलूं, ह्यूमंस जब रिप्रोडक्शन करते हैं, प्रजनन करते हैं, जब बच्चा होता है वो बच्चा कैसे होता है, आप लोगों को पता है सर, जो मेल होता है पुरुष, उससे बनता है स्पर्म यानी शुक्राणु, फीमेल जो होती है उनसे बनता है एग यानी अंडाणु। तो स्पर्म और एग दोनों मिलके क्या बनाते हैं? जायगोट बनाते हैं ना, जायगोट, हिंदी में इसको बोलेंगे युग्मनज। फिर सर जायगोट डेवलप हो के एम्ब्रियो बन जाएगा, भ्रूण, फिर ये डेवलप हो के क्या बच जाएगा, डिलीवरी के बाद में यही बच्चा बन जाएगा। यानी जो बच्चा बना है वो किससे बना है? स्पर्म शुक्राणु और एग अंडाणु। तो स्पर्म आया है फादर से, एग आए मदर से, यानी इस बच्चे में कुछ चीजें कहां से आई होगी? स्पर्म से आई है, कुछ चीजें एग से आई है। तो स्पर्म किसकी बॉडी से निकला? फादर की बॉडी से। एग किसकी बॉडी से निकला? मदर की बॉडी से। यानी जो बच्चा होगा इसमें कुछ गुण पिता के भी होंगे, कुछ माता के भी होंगे। इतनी सी बात समझ में आ गई क्या? अब वो क्या होता है, तो स्पर्म एक कोशिका है, एग क्या है? एक कोशिका है। तो दोस्तों हमारी जो कोशिका होती है ना, कोशिका के अंदर पाया जाता है न्यूक्लियस यानी केंद्रक। इस न्यूक्लियस के अंदर कुछ धागे जैसे स्ट्रक्चर होते हैं जिसे आप लोग बोलते हैं क्रोमोसोम। क्या बोलते हैं? क्रोमोसोम बोलते हैं। दोस्तों इस क्रोमोसोम की सबसे छोटी यूनिट की अगर मैं बात करूं ना, तो उस छोटी यूनिट को आप लोग क्या बोलेंगे? जीन बोलेंगे, जीन बोलेंगे, जीन। तो बेसिकली इसका कुछ पार्ट और इसका कुछ पार्ट ये दोनों मिल मिलके इस बच्चे में आए, जिसकी वजह से उस बच्चे में कुछ लक्षण आए पिताजी से और माताजी से। सर डोमिनेंट का पता कैसे चल रहा है? दोस्तों ये आपको याद रखने पड़ेंगे। मेंडल्स आपको कैसे पता पड़ा? जब उन्होंने एक्सपेरिमेंट करके देखा तो देखा यार जब भी है ना मैं सफेद पौधे वाले, सॉरी सफेद फूल वाले पौधे का क्रॉस जब बैंगनी फूलों वाले पौधे से करवा रहा हूं तो हमेशा बैंगनी मिल रहा है, बैंगनी मिल रहा है, बैंगनी मिल रहा है। इसका मतलब बैंगनी क्या है? डोमिनेंट है। समझ में आ गई बात को? ठीक है। तो कुल मिला के जीन्स है जो कि रेस्पॉन्सिबल है, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में वो आते हैं और वो उन्हीं की वजह से ट्रेट्स लक्षण आते हैं। तो दोस्तों एलील आप लोग किसको बोलते हो? एलील कुछ भी नहीं है, जीन का जो जीन होते हैं ना, जो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में आ रहे हैं, तो दोस्तों जीन भी तो अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं। कोई जीन ऐसा होगा जो लंबाई का करेक्टर लेकर आएगा, कोई जीन ऐसा होगा जो बालों के रंग का कैरेक्टर लेकर आएगा, कोई जीन ऐसे होगा जो आंखों का रंग का कैरेक्टर लेकर आएगा। तो जीन भी तो अलग अलग है, तो उन अलग अलग जीन को नाम दे दिया एलील। जैसे मान लो कैपिटल टी, ये एक एलील है। कौन से वाले एलील, आ, मतलब सुनो मेरी बात को, जैसे आपने बोला एलील क्या है सर, जैसे अलग अलग जीन होते हैं ना, तो उन जीन का अलग अलग नाम देने के बजाय उनको नाम दे दिया अलग अलग एलील। तो जैसे कैपिटल टी का मतलब है टॉलनेस, टॉलनेस वाला जीन। स्मॉल टी क्या है आपका? ड्वार्फनेस, बौनेपन वाला जीन। तो ये जो इनके लिए आप लोग ये लेटर का इस्तेमाल कर रहे हो ना, इनको आप लोग क्या बोलोगे? एलील बोलोगे। नेक्स्ट बात आती है फिनोटाइप किसको बोलते हो? फिनोटाइप का मतलब है फिजिकल कैरेक्टर। फिजिकल कैरेक्टर का मतलब क्या है? ऐसे लक्षण जो आप लोग देख सकते हो। जैसे भैया मेरी लंबाई ज्यादा है तो आप लोग देख सकते हो ना, मैं कितना भी छुपा लूं, नहीं यार मैं तो छोटा ही हूं, तो उससे काम थोड़ी चलेगा। तो ऐसे कैरेक्टर जो आप लोग अपनी आंखों से देख पा रहे हो, जैसे लंबाई हो गया, जैसे लंबाई हो गई, फूलों का रंग मान लो सफेद है या फूलों का रंग मान लो बैंगनी है, तो आप आंखों से देख पा रहे हो ना, तो ऐसे कैरेक्टर जो आप लोग देख पा रहे हो उसको क्या बोलते हैं? फिनोटाइप बोल देते हैं। क्लियर है क्या? नेक्स्ट बात आती है जीनोटाइप। दोस्तों जीनोटाइप कुछ भी नहीं है, ये एक कोड है। अब मैं बार बार बोलूं लंबा पौधा, बौना पौधा, तो अच्छा लगेगा क्या? नहीं ना। तो उसके लिए कुछ कोड इस्तेमाल कर लेता है, यानी कैपिटल टी कैपिटल टी, अगर ये कोड है, ये कोड किसके लिए है? एक लंबे पौधे के लिए है। स्मॉल टी स्मॉल टी, ये जो कोड है वो किसके लिए है? ये बौने पौधे के लिए है। समझ में आ गया? जैसे कैपिटल टी स्मॉल टी, अब ये पौधा लंबा होगा या बौना होगा? तो कैपिटल टी किसको बता रहा था? टॉलनेस को बता रहा था। स्मॉल टी किसको बता रहा था? ड्वार्फनेस को, बौनेपन को। तब दोनों एक साथ आ जाएगा। मैं अगर आप लोगों को बोलूं कोई प्लांट है उसका जीनोटाइप ये है, तो वो पौधा लंबा होगा या बौना होगा? तो इसमें लंबा भी आ रहा है, बौना भी आ रहा है, तो इनमें से डोमिनेंट कौन है? लंबा वाला है ना, है ना। तो ये पौधा क्या होगा आप लोग का? लंबा होगा। तो बेसिकली जो कोड आप लोग लिख रहे हो ना, ये कोड लिख रहे हो ना, इसे ही आप लोग क्या बोल रहे हैं? जीनोटाइप बोल रहे हैं। तो बस इतनी सी बातें समझानी थी। अब सीधे आप लोग आ जाओ Monohybrid cross पे, ठीक है। प्लीज समझ लो, बहुत सारे क्वेश्चन आए थे, आपको बुक से कितना भी पढ़ लो समझ में नहीं आएगा, इधर समझ लो एक बार में समझ में आ जाएगी। Monohybrid cross. दोस्तों क्रॉस का मतलब क्या है? जैसे मान लो एक मटर का पौधा है, ये मटर का पौधा है, मटर का पौधा है, पहला पौधा, ये दोस्तों मटर का दूसरा पौधा। सर इनमें क्रॉस कैसे करवाते हैं आप लोग मुझे बताएंगे? जो पौधे होते हैं वो अपने बच्चे कैसे पैदा करते हैं, पौधे प्रजनन कैसे करते हैं? तो ऐसे पौधे जिनमें फ्लावर यानी पुष्प पाए जाते हैं वो किस मेथड से रिप्रोडक्शन करते हैं? पॉलिनेशन मेथड से, परागण विधि से। सर परागण विधि में क्या होता है, जैसे मान लो ये एक मटर का पौधा है, इसका ये फूल है, ये दूसरा मटर का पौधा है, इसका ये फूल है। तो सर जो फ्लावर होते हैं ना उसमें मेल पार्ट भी होता है, फीमेल पार्ट भी होता है। तो सर मेल पार्ट से कुछ निकलता है, फीमेल पार्ट में जाता है, तो इसको बोलते हैं पॉलिनेशन यानी परागण। और इसी विधि से इसके नए बीज बन जाएंगे, फिर बीज को कहीं पर डालोगे ना, फिर वो क्या बन जाएगा, पूरा का पूरा पौधा उग जाएगा।
क्या ऐसा भी हो सकता है क्या एक फ्लावर के मेल पार्ट से दूसरे प्लांट के फ्लावर के फीमेल पार्ट में जाए? ऐसे पॉलिनेशन भी हो सकता है कि बिल्कुल। तो इस वाले पॉलिनेशन को तो बोलोगे क्रॉस पॉलिनेशन, पर परागण। और अगर एक ही फ्लावर के मेल पार्ट से उसी फ्लावर के फीमेल पार्ट में आ रहा है तो उसको बोलेंगे सेल्फ पॉलिनेशन, तो स्व परागण। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए मेंडल साहब ने पहले क्या किया, मेंडल साहब ने करवाया था क्रॉस पॉलिनेशन, यानी एक मटर के पौधे के फूल के मेल पार्ट से दूसरे मटर के पौधे के फ्लावर के फीमेल पार्ट में भेजा, इन्होंने क्रॉस करवाया था। समझ में आ गई बात को, क्लियर है? अब इसको मैं रफ कर रहा हूं, प्लीज अब मेरी बात को आप लोग ध्यान से समझिए। दोस्तों पहले आप लोग समझो Monohybrid cross का मतलब क्या है। Monohybrid cross का मतलब है आप लोग केवल एक ट्रेट, एक कैरेक्टर, एक लक्षण पे स्टडी कर रहे हो, ठीक है। स्टडी ऑफ सिंगल ट्रेट, केवल आप लोग एक लक्षण की स्टडी कर रहे हो, एक लक्षण की स्टडी कर रहे हो, एक लक्षण की। जैसे मान लो अभी मैंने वो लक्षण ले लिया, कौन सा, लंबाई का ले लिया, लेंथ का ले लिया, हाइट का ले लिया, ठीक है। तो एक मैंने ले लिया टॉल प्लांट, एक मैंने ले लिया टॉल प्लांट यानी आ, लंबा पौधा, और एक मैंने ले लिया ड्वार्फ प्लांट जिसे आप लोग बोल रहे हैं बौना पौधा। अरे समझ में आई है नहीं आई? समझ में आई है नहीं आई बताओ, समझ में आया क्या? क्लियर, समझ में आ गया? तो टॉल प्लांट होता है, इसका जीनोटाइप क्या होगा? Genotype capital T capital T, dwarf plant का मैंने ले लिया स्मॉल टी स्मॉल टी। ये मैंने इनके जीनोटाइप लिख दिया। आप लोग बोलेंगे सर जीनोटाइप समझ में नहीं आया, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। मुझे एक चीज बताएंगे, एक लंबा पौधा है, एक छोटा पौधा है, ये पेरेंट्स ही तो है एक प्रकार के, इनसे बच्चा होने वाला है। तो ये क्या है, पेरेंट्स है, पेरेंट्स है, ये पेरेंट्स है, ये एक टॉल प्लांट, एक ऊंचा पौधा और छोटा छोटा पौधा, ये पेरेंट्स है क्योंकि इनसे बच्चा होने वाला है भी, एक मटर का पौधा निकलने वाला है, तो इनको मैं पेरेंट्स बोल दूं क्या? बिल्कुल। सर मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, बाकी सब समझ में आ गया, कोई बात नहीं। आपको पता है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में क्या आते हैं, जीन्स आते हैं ना, जीन्स। तो मान लो ये पहला पेरेंट है ना, उसके पास में ये वाला जीन है, दूसरा जो पेरेंट है उसके पास में ये वाला जीन है। अब तो समझ में आ गया। तो बस उस जीन को रिप्रेजेंट करने के लिए मैंने कैपिटल टी कैपिटल लिखा है। इस, इस कोड को हम लोग बोल रहे हैं जीनोटाइप। तो इसका जीनोटाइप ये हो गया, इसका जीनोटाइप ये हो गया, ठीक है, समझ में आ गया। अब एक चीज मुझे बताओ, एक चीज बत, बताओगे क्या, बताओगे? इसको ऐसे समझो दोस्तों, बहुत कॉम्प्लिकेटेड लगेगा अगर आप लोग समझोगे नहीं, समझोगे बहुत आसान लगेगा, आपको बुक में भी नहीं आएगा, टेंशन मत लो दोस्तों। यहां तक समझ में आया तो प्लीज थम्स अप कर दो कि हाँ सर कोई दिक्कत नहीं है, मुझे भी पता है ये इतना आसान नहीं है, मैंने आज तक के जीवन में नहीं समझा, बट आज समझ रहा हूं, मुझे समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं, आप कंटिन्यू करो। बस एक बार थम्स अप करके आता दो, जी सर बिल्कुल आ रहा है, क्योंकि आपको अगर चार परसेंट भी आ गया ना, दस परसेंट भी आ गया ना, तो सौ परसेंट तक मैं लिख के चल जाऊंगा, आपको एंड ऑफ द वीडियो आपको पूरा समझ में आ जाएगा, टेंशन मत लो। बट थोड़ा सा तो आप लोग बोलोगे ना यार कि हाँ सर आ रहा बैठ के, सर मैं गाँव में कहाँ गए थे सर, ये फालतू के कमेंट कर रहे हो, ठीक है। अब यार मुझे एक चीज बताओ प्लीज, मेरी बात समझो। जैसे मान लो एक लड़का है, ह्यूमंस की बात कर रहा हूं, बढ़िया चौबीस साल का, एक लड़की है, है ना। अब आप लोग मुझे बताएंगे अगर ये रिप्रोडक्शन करते हैं, प्रजनन करते हैं, तो इस लड़के को क्या बनाना पड़ेगा? स्पर्म बनाना पड़ेगा ना, शुक्राणु बनाना पड़ेगा ना, ठीक है। और ये जो फीमेल है, ये जो लड़की है, है ना, इनको क्या बनाना पड़ेगा? एग बनाना पड़ेगा, अंडाणु बनाना पड़ेगा। ये बात क्लियर है ना? बिल्कुल सर, ये बात क्लियर है। दोस्तों इस स्पर्म शुक्राणु को आप लोग किस नाम से जानते हो? क्या मैं इसको मेल गैमेट के नाम से जान सकता हूं? मेल गैमेट है ना, मेल गैमेट जिसे आप लोग हिंदी में युग्मक बोलते हो। तो सर स्पर्म जो होगा, शुक्राणु, वो मेल गैमेट होगा, नर युग्मक होगा। और जो एग होगा, जो फीमेल बॉडी से बना है सर, इसको हम लोग बोलेंगे फीमेल गैमेट, और हिंदी में सर इसको बोलेंगे मादा युग्मक। क्या मैं बात सही बोल रहा हूं क्या? क्या मैं बात सही बोल रहा हूं क्या? और फिर अल्टीमेटली दोनों मिलेंगे ना, अल्टीमेटली दोनों मिलेंगे ना, है ना। तो दोस्तों ये अभी पेरेंट्स हैं, क्या इसको गैमेट्स बनाने पड़ेंगे क्या? क्या गैमेट्स बनाने पड़ेंगे क्या? जैसे भैया स्पर्म बनते हैं हमारी बॉडी में, फीमेल बॉडी में एग बनता है, तो इसको गैमेट ही तो बोलते हैं, तो इनको भी तो गैमेट बनाने पड़ेंगे, तभी तो गैमेट मिलेंगे। तो दोस्तों इससे जब गैमेट बनेंगे, गैमेट बनेंगे, युग्मक बनेंगे, तो इसको ब्रेक कर दो, एक कैपिटल टी और एक कैपिटल टी, ये गैमेट बन गए, ठीक है। सिमिलरली जो ड्वार्फ वाला प्लांट है उनके द्वारा जो गैमेट बनेंगे वो क्या बनेगा? स्मॉल टी स्मॉल टी बनेगा। क्लियर है क्या? कोई परेशानी, कोई दिक्कत? इसको मैं मिटा दूं, इसको मैं मिटा दूं? हाँ सर अभी थोड़ा सा समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है सर, मुझे पता है आगे थोड़ा सा और समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब आपने क्या कराया, इस वाले प्लांट को इस वाले प्लांट से क्या कराया, क्रॉस करवाया। क्या करवा रहे हो आप लोग? क्रॉस करवा रहे हो। तो आप लोगों को क्या करना है, देखो इसको इससे मिला दो, क्या बनेगा? कैपिटल टी स्मॉल टी। एक क्या बनेगा? कैपिटल टी स्मॉल टी, फिर एक कैपिटल टी स्मॉल टी, और फिर एक capital T small T. Clear है क्या? आप मुझे एक चीज बताइए, आपने इन दोनों पौधों को क्रॉस करवाया, आपके पास में अलग-अलग पौधे बने हैं। मुझे ये बताइए, ये वाला जो पौधा होगा वो टॉल होगा या ड्वार्फ होगा?
लंबा होगा या बौना होगा? आप मुझे बताओ, लंबा होगा या बौना होगा? सर कैपिटल टी टॉलनेस को रिप्रेजेंट करता है, स्मॉल टी ड्वार्फनेस को। तो सर ये वाला जो इसमें से डोमिनेंट कौन है? टॉल, टॉलनेस डोमिनेंट होता है ना, प्रभावी कौन सा है? टॉलनेस है ना। तो सर ये पौधा जो बनेगा ना वो कैसा बनेगा? लंबा बनेगा। ये वाला पौधा भी क्या बनेगा? लंबा बनेगा। सर ये वाला पौधा भी क्या बनेगा? लंबा बनेगा। ये वाला प्रोसेस भी, ये वाला पौधा भी क्या बनेगा? लंबा बनेगा। इतनी सी बात क्लियर है दोस्तों। ये पेरेंट्स थे, इनके ये बच्चे बने, ये पहली जनरेशन है, इसको हम लोग बोलते हैं F one generation, F one generation, और हिंदी में आप लोग इसे बोल सकते हैं एफ वन पीढ़ी। समझ में आ गई बात को? तो अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि एफ वन जनरेशन जो होगा ना, मैं इधर लिख देता हूं, अगर मैं आप लोगों से बोलूं एफ वन जनरेशन में अगर फिनोटाइपिक रेशो में आप लोगों से पूछूं, phenotypic ratio, phenotypic ratio, sir ये फिनोटाइपिक रेशो क्या होता है? फिनोटाइपिक रेशो का मतलब है फिनोटाइप का रेशो। सर ये फिनोटाइप क्या होता है? मैंने आपको क्या बोला, जो आप लोग देख सकते हो, लंबाई, चौड़ाई, फूलों का रंग आप लोग देख सकते हो ना। तो यहां पर क्या-क्या चीजें आपको दिख रही है? सर जितने भी पौधे हैं सारे के सारे लंबे हैं, क्या एक भी बौना पौधा दिख रहा है क्या? नहीं। तो आप लोग अगर फिनोटाइपिक रेशो तो यहां पर खैर बनी नहीं रहा, क्योंकि सारे के सारे क्या है आप लोगों के लंबे पौधे हैं। क्लियर है क्या? ठीक है। अब आप लोगों ने क्या करा, इस वाले पीढ़ी में जो आप लोगों के प्लांट मिले ना, इनमें से किसी दो को उठा लो, किसी भी दो को उठा लो, दो चारों सेम है। तो मैंने मान लीजिए इन दो को उठा लिया, किसी को कोई दिक्कत है क्या? तो ये capital T, capital T small T, capital T small T. अब आप लोग क्या करवा रहे हो, इनको आगे क्रॉस करवा रहे हो। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? इनको आप लोग क्रॉस करवा रहे हो। तो अब बेसिकली ये पेरेंट्स बन गए आप लोगों के, ठीक है, ठीक है। तो पहले क्या होगा, आप लोगों को गैमेट का निर्माण होगा ना इनसे। अरे इनसे क्या गैमेट युग्मक का निर्माण होगा क्या? बिल्कुल। तो इससे कौन कौन से गैमेट बनेंगे? कैपिटल टी स्मॉल टी, और इनसे कौन से बनेंगे? कैपिटल टी स्मॉल टी। समझ में आ गई? तो आप लोगों को क्या करना है, इनका क्रॉस करवाना है। दोस्तों इन क्रॉस अब करवा रहे हो तो अब जो मिलेगा उसको मैं एफ टू जनरेशन बोल दूं क्या? अरे उसको मैं एफ टू जनरेशन बोल दूं क्या? एफ टू जनरेशन बोल दूं। अब इनको क्रॉस कराने के लिए एक बहुत सिंपल तरीका बनाऊं, बताऊं क्या? आप एक स्क्वायर बना लो। क्या बना लो? स्क्वायर बना लोगे क्या? अरे बना लोगे क्या? ठीक है दोस्तों, एक तरफ प्लीज मेरी बात को आप लोग ध्यान से समझिएगा, मेरी बात को आप लोग ध्यान से समझिएगा। एक तरफ आप लोग पहला जो आपका प्लांट है इसके गैमेट को लिख दो, तो इसके गैमेट क्या है, कैपिटल टी स्मॉल टी। एक तरफ जो दूसरा प्लांट है उसके गैमेट लिख दो, तो इसके गैमेट कौन है, कैपिटल टी स्मॉल टी। ठीक है, अब बस आप लोग ये करा लो। तो आप लोग मुझे बताइए जब ये दोनों मिलेंगे तो क्या बनेगा, कैपिटल टी कैपिटल टी। जब ये और ये मिलेगा तो क्या बनेगा, कैपिटल टी स्मॉल टी। जब ये और ये मिलेगा तो क्या बनेगा, कैपिटल टी स्मॉल टी। जब ये और ये बनेगा तो क्या क्या मिलेगा, स्मॉल टी स्मॉल टी। आप लोग मुझे बताइए कैपिटल टी कैपिटल टी का मतलब क्या है, जो पौधा होगा वो क्या होगा सर, लंबा होगा। सर कैपिटल टी और स्मॉल टी है वो, तब क्या होगा, कैपिटल टी तो टॉलनेस के लिए होता है, लंबाई के लिए, स्मॉल टी ड्वार्फनेस के लिए, बौनेपन के लिए होता है। इनमें से डोमिनेंट कौन है, टॉलनेस है, यानी ये वाला पौधा भी क्या होगा, लंबा होगा। दोस्तों ये वाला पौधा भी क्या होगा, लंबा होगा। और मुझे बताइए ये वाला पौधा कौन सा होगा, सर स्मॉल टी होता है ड्वार्फनेस के लिए, बौनेपन के लिए, दोनों ही बौने बौने, तो जो पौधा बनेगा वो क्या बनेगा, बौना बनेगा। तो अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि Monohybrid cross जब आप लोग करवाओगे, Monohybrid cross जब करवाओगे तो इसकी F2 जनरेशन में, इसकी F2 जनरेशन में, F2 पीढ़ी में फिनोटाइप का रेशो बताओ, फिनोटाइप का अनुपात बताओ, फिनोटाइप का अनुपात बताओ, बताओ जल्दी से। फिनोटाइप आप लोगों का क्या होता है, जो देख सकते हो, जो लक्षण देख सकते हो, कौन कौन से लक्षण दिख रहे हैं, लंबा, बौना, तो एक तो लंबा पौधा हो जाएगा और एक बौना, दो ही दिख रहे हैं ना, तो इनका अनुपात ले लो, इनका अनुपात ले लो। लंबे कितने हैं, टोटल चार में से तीन लंबे हैं, एक बौना है, लो तीन अनुपात एक आ गया। बताओ अगर मैं आप लोगों से पूछूं F2 जनरेशन, जब आपने Monohybrid cross करवाया तो उसकी F2 पीढ़ी में, अगर मैं पूछूं इसकी F2 पीढ़ी में जीनोटाइप का रेशो बताओ, जीनोटाइप का रेशो बताओ, जीनोटाइप का रेशो। सर ये जीनोटाइप क्या होता है मुझे नहीं पता। अरे दोस्तों ये जो कोड है ना इसी को जीनोटाइप बोल रहा हूं। तो कौन कौन से मिल रहे हैं, एक तो sir capital T capital T मिल रहा है, एक कैपिटल टी स्मॉल टी मिल रहा है, वापस ही आ गया, एक स्मॉल टी स्मॉल टी मिल रहा है। तो इनका रेशो बता दो, इनका रेशो बता दो। तो कैपिटल टी कैपिटल टी कितना, कितने मिल रहे हैं, एक ही मिल रहा है। कैपिटल टी स्मॉल टी कितने मिल रहे हैं, कैपिटल टी स्मॉल टी एक इधर मिल रहा है, एक इधर मिल रहा है, दो। स्मॉल टी स्मॉल टी कितना मिल रहा है, ये ए। तो one ratio two ratio one, ये क्या हो जाएगा, जीनोटाइप का रेशो हो जाएगा। बताओ ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था। अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा सर एग्जाम इतना बड़ा थोड़ी करेंगे, तो किसने बोला बड़ा कर, इस आपको सीधे याद रखना है, सीधे याद रखना हो तो मैं आपको समझा रहा हूं, सीधे याद रख लो ना, क्या दिक्कत है। आ गया समझ में?
आ गया। Dihybrid Cross करवाऊं या खुद से कर लोगे बताओ? अरे Dihybrid Cross करवाऊं या खुद से कर लोगे या करवाऊं? करवाता हूं देखो। चलो अब Dihybrid Cross के बारे में पढ़ते हैं दोस्तों। Dihybrid Cross क्या है? कुछ भी नहीं है। इस बार आप लोग दो लक्षणों का अध्ययन कर रहे हो, दो लक्षणों का, दो लक्षणों का अध्ययन कर रहे हो। जैसे पहले तो आपने केवल लंबाई का लिया था, एक टॉल प्लांट ले लिया, एक डॉर्फ प्लांट ले लिया। अब आप लोग दो ऐसे प्लांट ले रहे हो और दो लक्षणों पे स्टडी कर रहे हो आप लोग। जैसे मैंने पहला आप पहला मटर का पौधा ले लिया, दूसरा मटर का पौधा। पहला मटर का पौधा मैंने ऐसा लिया जिसके जो सीड थे ना बीज, उनका कलर क्या था? येलो कलर के था, येलो कलर के सीड थे। जो बीज थे ना बीज, वो पीले रंग के बीज थे, पीले बीज थे, ठीक है। और जो सीड का शेप था, जो सीड का शेप था वो क्या था? राउंड कलर के, राउंड शेप के सीड थे, यानी गोल बीज, गोल आकृति के बीज थे, गोल बीज थे। ये पहला आपका मटर का पौधा है। दूसरा जो मटर का पौधा आपने लिया ना, वो ऐसा लिया जिसके सीड क्या थे? ग्रीन कलर के थे, हरे रंग के बीज थे, हरे रंग के बीज, ठीक है। और जो दूसरा पौधा आप लोगों ने लिया उसका जो बीज थे, थे ना, उसका शेप राउंड नहीं था, क्या था? रिंकल था, रिंकल। रिंकल का मतलब क्या है? झुर्रीदार। रिंकल का मतलब क्या है? झुर्रीदार, ठीक है। क्लियर है क्या? समझ में आ गया? अरे आया नहीं आया बताओ, ठीक है। अब कुल मिला के ये पहला पेरेंट हो गया, दूसरा पेरेंट। तो अगर हम लोग बात करें पेरेंट्स में, पेरेंट्स के जीन्स के बारे में बताओ। जीन्स आ, सर एक तो येलो कलर के आ, एक ऐसे जीन्स है जो इसमें येलो कलर के बीज के लिए रेस्पॉन्सिबल है, एक इसमें ऐसे जीन्स है जो राउंड शेप के बीज के लिए रेस्पॉन्सिबल है। तो येलो कलर को हम लोग कैपिटल वाई से रिप्रेजेंट करते हैं, कैपिटल वाई, तो कैपिटल वाई कैपिटल वाई, और राउंड कलर के, के लिए कैपिटल आर कैपिटल आर इस्तेमाल कर लो। हरे कलर के बीज के लिए स्मॉल वाई स्मॉल वाई यूज कर रहे हैं, स्मॉल वाई स्मॉल वाई, और रिंकल यानी झुर्रीदार बीज के लिए हम small R small R use कर रहे हैं, ठीक है। क्लियर है क्या? तो अब आप लोग अगर इनको क्रॉस करवाना चाह रहे हो तो पहले क्या बनेंगे? गैमेट बनेंगे। पहले क्या बनेंगे? गैमेट बनेंगे, जिसे आप लोग हिंदी में युग्मक बोल रहे हो। तो आप बेसिकली दो दो ट्रेट्स, दो दो लक्षणों का अध्ययन कर रहे हो, तो इसका जो एक गैमेट बनेगा उसमें दोनों लक्षण आने चाहिए। तो कौन कौन से बन जाएंगे? एक तो कैपिटल वाई कैपिटल आर और दूसरा भी कैपिटल वाई कैपिटल आर बनेगा। क्या मैं सही बोल रहा हूं क्या? बताओ।
बताओ। और यहां पर दो केस बन रहे, small Y small R small Y small R. अब आप लोग क्या करवाओ, इनको क्रॉस करवाओ। तो पहली जो जनरेशन बनेगी जिसे आप लोग एफ वन जनरेशन बोल रहे हो, कैसे करोगे? सिंपल सा एक स्क्वायर बना लो आप लोग, सिंपल सा स्क्वायर बना लो। एक तरफ पहले पेरेंट्स के गैमेट लिख दो, तो पहले पेरेंट्स के गैमेट ये है capital Y capital R capital Y capital R. यहां पर दूसरे पेरेंट्स के गैमेट लिख दो, small Y small R small Y small R. अब देखो यहां पर क्या मिलेगा, capital Y small Y capital R small R. यहां पर क्या मिलेगा, capital Y small Y capital R small R. यहां पर क्या मिलेगा, देखो इसको और इसको मिला दो, capital Y small Y capital R small R. यहां पर क्या मिलेगा, capital Y small Y capital R small R. ये पहली जनरेशन हो गई। तो अगर आप लोग ध्यान से देखोगे सभी जगह आप लोगों को क्या मिल रहा है, capital Y small Y capital R small R. आप मुझे बताएंगे, कोई भी एक पौधा लो, चलो ये वाला पौधा लो, मुझे ये बताओ ये जो पहला आप लोगों ने पौधा लिया, इसका जो ये ये वाला जो पौधा है इसके बीज का रंग क्या होगा? तो कैपिटल वाई आप लोग यूज कर रहे हो येलो के लिए और स्मॉल वाई आप लोग यूज कर रहे हो ग्रीन के लिए। और हमेशा कैपिटल वाला दोस्तों डोमिनेंट के लिए यूज करता है, डोमिनेंट प्रभावी के लिए, और स्मॉल वाला रिसेसिव यानी अप्रभावी के लिए। तो यहां पर आप मुझे बताएंगे, कैपिटल वाई रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये जो मटर का पौधा है इसका जो कलर होगा, इसके जो बीजों का कलर होगा वो येलो होगा। स्मॉल वाई ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि यार ये जो पौधा है इसके जो बीज होंगे ना उसका जो कलर होगा वो हरा होगा। तो अल्टीमेटली बताओ कौन सा होगा, दोनों आ रहे हैं तो इनमें से डोमिनेंट कौन है, जो कैपिटल से रिप्रेजेंट करते हैं, और कैपिटल कैपिटल लेटर से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं डोमिनेंट को। और यहां पर कैपिटल किस किसको करा है, capital Y, capital Y yellow के लिए, यानी ये जो आप लोगों का प्लांट बनेगा ना उसके जो बीज होंगे येलो कलर के होंगे। उसका शेप बताओ क्या होगा सर, कैपिटल आर भी स्मॉल आर भी, डोमिनेंट कौन है, कैपिटल। तो कैपिटल आर हम लोग यूज करते हैं किसके लिए, राउंड गोल आकृति के लिए, स्मॉल आर करते हैं रिंकल के लिए, रिंकल के लिए। क्लियर है क्या? ठीक है। अब इनमें से आप इनका भी क्रॉस करवा दो, कोई भी दो ले लो, कोई भी दो आप लोग प्लांट ले लो, चलो एक ये ले लिया एक ये ले लिया, है ना। तो कैपिटल वाई देखो कौन कौन से ले लिया, capital Y small Y capital R small R. तो दूसरा जो पौधा होगा उसका भी यही होगा। अब आप लोग क्या करवाओ, इन दोनों का क्रॉस करवाओ, इन दोनों का आप लोग क्रॉस करवाओ। तो आप लोगों को मैं क्या बोल रहा हूं, इन दोनों का क्रॉस करवा रहा हूं, तो अब जो मिलेगी वो आपको एफ टू जनरेशन मिलेगी। अरे एफ टू जनरेशन मिलेगी नहीं मिलेगी, एक तरफ आप लोगों को क्या लिखना है, पहले पेरेंट्स के गैमेट्स लिखना है, और दूसरी तरफ आप लोगों को दूसरे पेरेंट्स के गैमेट लिखना है। क्लियर है क्या? अरे बोलो यार, बताओ।
तो इसमें से गैमेट क्या क्या बनेंगे, देखो कैपिटल वाई, एक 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 कलर का लेना है आप लोगों को, एक शेप का लेना है। कैपिटल वाई कैपिटल आर बन जाएगा, कैपिटल वाई स्मॉल आर बन जाएगा, स्मॉल वाई कैपिटल आर बन जाएगा, स्मॉल वाई स्मॉल आर बन जाएगा। यहां से भी कैपिटल वाई, सॉरी कैपिटल आएगा ना, वही सेम बन जाएंगे, capital Y capital R, capital Y small R, small Y capital R, small Y small R. तो यहां पर आप लोग पहले पेरेंट के गैमेट लिख दो, क्या क्या आ रहा है, capital Y capital R, capital Y small R, small Y capital R और स्मॉल वाई स्मॉल आर। यहां पर क्या होगा, capital Y capital R, capital Y small R, small Y capital R और स्मॉल वाई कैपिटल आर। देखो इधर आई गया, तो बस कर दो यार, बताओ बताओ क्या क्या मिलेगा। तो ये देखो capital Y capital Y capital R capital R, capital Y capital R capital R small R, capital Y small Y capital R capital R. यहां पर देखो इन दोनों को करवाओगे इसको और इसको, तो capital Y small Y capital R small R. यहां पर देखो क्या होगा, आ, ये आपका क्या है, कैपिटल वाई है, तो capital Y capital Y capital R small R, capital Y capital Y, ठीक है, तो स्मॉल आर स्मॉल आर, तो ऐसे करके सारे बना लेना। मैं आप लोगों को सीधा इधर रिजल्ट बताता हूं, देखो ये वाले बनेंगे। तो अगर मैं आप लोगों से पूछूं यहां पर आप लोगों को जीनोटाइप का रेशियो निकालना है, तो जीनोटाइप मिल कौन कौन से रहे हैं, एक तो capital Y capital R capital R, और कौन सा मिल रहा है, capital Y capital Y capital R small R, ये मिल रहा है। एक capital Y small Y capital R capital R ये मिल रहा है, और कौन सा मिल रहा है, और बताऊं, एक आप लोग देख लेना, तो उसका आप लोग बेसिकली रेशियो निकाल के मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताओगे, आपको जीनोटाइप का रेशियो बताना है आप लोगों को, क्लियर है क्या? तो ये जो टोटल आपको 16 केस मिले, 1 2 3 4 8 12 16, तो देखो इसका मतलब क्या है, capital Y capital R capital R का, यानी जो ये मटर का पौधा है इसके जो बीज होंगे ना वो येलो शेप के होंगे, इनके जो बीज का शेप होगा वो क्या होगा, राउंड होगा। अगर मैं आप लोगों को बोलूं इस वाले का मतलब क्या है, आ, इसके इसका मतलब स्मॉल वाई का मतलब क्या है, ग्रीन कलर, यानी ये जो मटर का पौधा होगा ना इसके जो सीड होंगे, जो बीज होंगे वो ग्रीन कलर के होंगे। स्मॉल आर का मतलब क्या है, रिंकल, यानी इस मटर के पौधे के जो बीज होंगे वो रिंकल होंगे, वो झुर्रीदार होंगे। देखो क्लियर है?
तो बिल्कुल रेशियो सही बता रहे हैं, नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक, ये आप लोगों का रेशियो आएगा, आप देख लेना, ठीक है। जैसे इस वाले का मतलब क्या है, capital Y small Y small R small R, capital Y small Y, capital Y yellow को रिप्रेजेंट करता है, स्मॉल वाई ग्रीन को रिप्रेजेंट करता है। इनमें से डोमिनेंट कौन है, येलो है, कैपिटल वाई डोमिनेंट है, तो ये जो बीज होगा उसका कलर क्या होगा, येलो होगा। स्मॉल आर स्मॉल आर किसको रिप्रेजेंट करता है, रिंकल को, यानी जो बीज का शेप होगा रिंकल होगा, ठीक है। तो दोस्तों ये आप लोगों के लिए काफी कॉम्प्लिकेटेड होता था, बट मैंने इसके लिए पूरा ढंग से एक वीडियो बना दिया, आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। वीडियो को एक बार स्टार्टिंग से वापस देख लीजिएगा अगर आप लोगों को लगता है एक बार देखने की और जरूरत है, क्योंकि बिल्कुल देखने की जरूरत है। एक बार में आप लोगों को हो सकता है थोड़ा सा दिक्कत हो, बट दूसरी बात में आप लोगों को हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। Thank you so much. और मेरे railway के कंप्लीट कोर्स से आप लोग जुड़ सकते हो, science का मात्र मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपए। यहां पर मैंने कंप्लीट सिलेबस तो करवाया है, साथ में एक्सपेक्टेड टॉपिक की क्लास भी मैंने यहाँ पर स्टार्ट कर दी है, है ना। ऐसा नहीं है केवल सिलेबस करा के मैं दूर हो गया, ऐसा नहीं है। आप लोगों को पता है इसी चीज के लिए मैं जाना जाता हूँ, Science Magnet जाना जाता है। तो यहाँ पर जैसे मैंने सोलेनॉइड की वीडियो डाल दी, इलेक्ट्रिक मोटर की डाल दी, ठीक है। नेफ्रॉन की वर्किंग से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए थे, तो नेफ्रॉन का एक अलग से मैंने वीडियो डाल दिया कि रीएब्जॉर्प्शन कहां पर होगा, पुनः अवशोषण कहां पर होगा। मैंने यहां पर एटीपी साइकिल, क्योंकि क्वेश्चन पूछा गया था ना अभी कि एटीपी जब एडीपी में टूटेगा तो कितनी एनर्जी मिलेगी, 30 किलो जूल पर मोल, ऐसे कुछ करके चार, तो वो भी मैंने कर दिया है। मात्र मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपए मैंने प्राइस कर रखी है, जिससे आप लोग बिल्कुल भी परेशान ना हो कि सर लास्ट समय इतनी महंगी फीस कैसे लेंगे। तो आप लोग के लिए बिल्कुल सिंपली इकोनॉमिकल रख दिया है मैंने। प्ले स्टोर पर जाइए, Science Magnet ऐप को इंस्टॉल करिए, इस कोर्स वाले सेक्शन में जाओगे तो आप लोग को मिल जाएगा। छह महीने की यहाँ पर वैलिडिटी है, आराम से आप लोग छह महीने तक सारे कोर्सेज देख सकते हो। Thank you so much. अपना ध्यान रखिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। शाम को चार बजे भी एक बेहतरीन वीडियो में डालने वाला हूं आपके लिए न्यूक्लियर चार्ज यानी नाभिकीय आवेश पे। थैंक यू सो मच दोस्तों।